महाराष्ट्र से जो हालिया राजनीतिक स्थिति सामने आई है, उसे जानने के बाद में ऐसा लग रहा है कि गिरगिट और नेताओं के बीच में पल पल पर रंग बदलने की जो आदत है वो एक समान है। अगर हालात नेता के अनुरूप नहीं है तो वो गधे को भी बाप कहने के लिए तैयार हो जाता है और जैसे ही हालात उसके अनुकूल हो जाते हैं तो फिर नेतागिरी भी साफ तौर पर झलकने लगती है। अब यही हाल महाराष्ट्र की राजनीति का भी हो चला है। जेल से जब sanjay raut निकले थे तब उनके तेवर एकदम नरम थे। ऐसा लग रहा था जैसे जेल से वो नैतिकता की पट्टी पढ़कर आए हों, लेकिन अभी कुछ दिन ही बीते हैं, sanjay raut को लगने लगा है कि अब उन्होंने अपनी नैतिकता को खूंटी पर उतारकर टांग दिया है। अब वो फिर से बड़बोले बयान दे रहे हैं, वो भी उनके खिलाफ में जिनके लिए जेल से निकलते ही वो तारीफों के कसीदे पढ़ते हुए दिखाई दे रहे थे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की ओर से भी ठाकरे कैंप पर तगड़ा पलटवार किया गया है। ठाकरे गुट और bjp के बीच में चल रहे शब्दों के सियासी बाणों का हम सिलसिलेवार तरीके से विश्लेषण करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को Subscribe कर लें और वीडियो पसंद आए तो Like जरूर करें। महाराष्ट्र में bjp और shiv sena नेताओं के बीच खींचतान एक बार फिर से बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। इस बार डिप्टी cm devendra fadnavis और shiv sena नेता sanjay raut आमने सामने बने हुए हैं। दोनों के बीच में जुबानी भिड़ंत devendra fadnavis के एक बयान को लेकर के शुरू हुई है। असल में devendra fadnavis ने एक दिन पहले कहा था कि उन्होंने उन सभी लोगों से बदला ले लिया है जिन्होंने उन्हें दरअसल धोखा दिया था। इसका जवाब देते हुए उद्धव बाला साहेब ठाकरे के मुख्य प्रवक्ता sanjay raut ने कहा कि ये महाराष्ट्र का कल्चर नहीं है। साथ ही sanjay raut ने यह भी कहा कि यह बहुत ही ज्यादा बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि devendra fadnavis के कद के आदमी ने सत्ता के लिए खुद को नीचे गिरा लिया। वैसे uddhav thackeray भी devendra fadnavis के बराबर के कद के थे, तो उन्होंने सत्ता के लिए congress और sharad pawar के साथ में गठबंधन करके क्या अपने आप को नीचे नहीं गिराया था। sanjay raut ने आगे कहा कि महाराष्ट्र में राजनीतिक बदले की भावना से नहीं की जाती, अगर नई परंपरा स्थापित की जा रही है तो ये महाराष्ट्र की संस्कृति के खिलाफ में है। sanjay raut ने आगे कहा कि राजनीति में विचारों में मतभेद आम बात है, लेकिन आज तक महाराष्ट्र की राजनीति में किसी ने बदला शब्द का इस्तेमाल नहीं किया है। गौरतलब है कि devendra fadnavis का एक इंटरव्यू दरअसल मंगलवार को प्रसारित हुआ था, जिसमें उन्होंने सीधे तौर पर uddhav thackeray का नाम तो नहीं लिया, लेकिन कहा कि अगर कोई उन्हें धोखा देता है तो वो बदला जरूर लेते हैं। उन्होंने कहा कि मैंने अपना बदला ले लिया है। माना जा रहा है कि जिस बदले की बात devendra fadnavis कह रहे हैं वो shiv sena में फूट और eknath shinde को मुख्यमंत्री बनाना है महाराष्ट्र का। गौरतलब है कि शिंदे कभी uddhav thackeray के भरोसेमंद नेता माने जाते थे, फिर उन्होंने 40 shiv sena के विधायकों के साथ में बगावत कर दी थी और फिलहाल उनके गुट का नाम बाला साहिब की shiv sena है।
devendra fadnavis ने इंटरव्यू में बदले की अपनी फिलॉसफी को भी एक्सप्लेन किया था। दरअसल उन्होंने कहा था कि लोग आपके साथ सत्ता का सुख भोगते हैं, 24 घंटे आपके साथ में रहते हैं, आपके साथ चुनाव जीतते हैं, फिर राजनीति में बने रहने के लिए एक दिन आपकी पीठ में छुरा दरअसल घोंप ही देते हैं। ऐसे लोगों को सबक देना ही चाहिए, अन्यथा आप राजनीति में दरअसल सरवाइव ही नहीं कर पाएंगे। devendra fadnavis ने आगे कहा कि राजनीति में अच्छा बनना चाहिए, लेकिन अगर कोई आपकी अच्छाई का फायदा उठाने की कोशिश करे और आपको धोखा देने की कोशिश करे तो ऐसे लोगों को उनकी सही जगह दिखाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। यानी कि devendra fadnavis कहीं ना कहीं इशारों इशारों में ये कह रहे हैं कि ठाकरे ने उन्हें धोखा दिया तो उन्होंने ठाकरे को उनकी औकात दिखा दी। उन्होंने कहा कि मैंने ऐसा ही किया और मुझे खुद पर गर्व है। महाराष्ट्र के डिप्टी cm ने आगे कहा कि अगर आप मुझे धोखा देंगे तो मैं बदला जरूर लूंगा। इस इंटरव्यू में devendra fadnavis से पूछा गया था कि वो uddhav thackeray के बारे में क्या महसूस करते हैं। जवाब में devendra fadnavis ने कहा कि uddhav thackeray ने खुद को पैर में कुल्हाड़ी मार ली है। मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है कि आखिरकार उन्होंने क्या सोच करके congress और ncp के साथ में हाथ मिलाया था। fadnavis ने आगे कहा कि मुझे यह भी नहीं पता कि uddhav thackeray को मुख्यमंत्री की कुर्सी से इस कदर लगाव क्यों हो गया था। उन्होंने कहा कि राजनीति में कभी भी अलग-अलग लोगों से हाथ मिलाना पड़ता है, लेकिन जब आप बिल्कुल विपरीत विचारधारा के लोगों के साथ में हाथ मिलाते हैं और अपनी आइडियोलॉजी भूल करके उनके सुर में सुर मिलाते हुए दिखाई देते हैं और बाला साहेब ठाकरे के जो उन्होंने अपने जीवन पर्यंत विचारों को फॉलो किया है उनकी हत्या कर देते हैं, तो आप लंबे समय तक politics में टिक नहीं सकते। उन्होंने कहा कि इस गठबंधन की सबसे बड़ी भूल यही थी कि ये सेना की आइडियोलॉजी के हिसाब से नहीं चल रही थी। इतना ही नहीं, shiv sena सांसद sanjay raut ने यह भी कहा कि महाराष्ट्र का अगला cm एक बार फिर से maha vikas aghadi का ही होगा, यानी कि ठाकरे सब कुछ लौटा चुके, लेकिन पवार और congress का प्यार खत्म नहीं हो रहा। राउत ने बीते मंगलवार को अपना जन्मदिन दरअसल वो मना रहे थे। राउत ने इस मौके पर कहा कि हमारी लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है और ये 2024 तक चलेगी। राज्यसभा सांसद sanjay raut ने कहा कि मुझे नहीं पता कि मैं उस वक्त तक जेल में रहूंगा या फिर बाहर, लेकिन यह तो तय है कि महाराष्ट्र का अगला cm maha vikas aghadi यानी कि mva से ही होगा। वहीं इस वक्त shiv sena लगातार ये कहती हुई नजर आ रही है कि जल्द ही महाराष्ट्र में मध्यावधि चुनाव हो सकते हैं। bjp और शिंदे गुट के महाराष्ट्र में मिलकर के सरकार बनाने के बाद से ही लगातार uddhav thackeray गुट वाली shiv sena जल्द ही चुनाव होने का दावा ठोक रही है। इसको लेकर के shiv sena के सांसद विनायक राउत ने भी कहा कि अगले छह महीनों के भीतर भीतर राज्य में मध्यावधि चुनाव जरूर होंगे। उन्होंने कहा कि विधायकों की अयोग्यता और सरकार की वैधता को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में अभी लगातार मामला चल रहा है। इसको लेकर के जनवरी से फरवरी तक फैसला सुनाया जाना है। और विनायक राउत ने आगे कहा कि यह तो स्पष्ट हो चुका है कि परिणाम क्या होगा, राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। इसके बाद में मध्यावधि जो है विधानसभा चुनाव कराने होंगे। sanjay raut ने आगे कहा कि शिवसैनिक अभी भी शिवसेना के साथ में खड़े हैं। राउत ने कहा कि मैं भाग्यशाली हूं कि मैं जेल के बाहर अपना जन्मदिन मना रहा हूं। राज्य की राजनीतिक स्थिति बहुत ही ज्यादा अस्थिर और मैली हो चुकी है। महाराष्ट्र में अविश्वास और राजनीतिक प्रतिशोध है, ये महाराष्ट्र की परंपरा नहीं थी। राउत ने कहा कि ठाणे में जितेंद्र आव्हाड के खिलाफ में एक फर्जी मामला दर्ज करवाया गया, इसे रोकना होगा। शिवसैनिकों का खून इतना सस्ता नहीं है कि उन्हें इसके लिए भुगतान करना होगा। यानी कि sharad pawar के जो नेता हैं जितेंद्र आव्हाड, जिनके खिलाफ में एक्शन लिया गया है, उनके साथ में खड़े रहने की sanjay raut बात कर रहे हैं। राउत ने कहा कि मुझे यकीन है कि साल 2024 तक राज्य में mva का ही cm होगा। अभी मुझे यह समझ में नहीं आ रहा है कि shiv sena, जो कि uddhav thackeray गुट वाली shiv sena है, उनके पास में कुछ गिने चुने तो नेता बचे हैं जो जमीनी तौर पर कार्यकर्ता काम करते हैं। उन कार्यकर्ताओं ने भी बड़े पैमाने पर शिंदे गुट का दामन थाम लिया है। तो किस बेसिस पर sanjay raut ये दावा ठोक रहे हैं कि अगले छह महीने में, अगर हम थोड़ी देर के लिए मान भी लेते हैं कि मध्यावधि चुनाव होते हैं, तो फिर ये किस कॉन्फिडेंस के साथ में ये कह रहे हैं कि उनकी ही सरकार यानी कि mva का जो गठबंधन है वो एक बार फिर से महाराष्ट्र में सरकार बनाएगा और मुख्यमंत्री mva से ही होगा। तो sanjay raut ये भी बता देते कि अब की बार जब mva का मुख्यमंत्री होगा तो sharad pawar के खेमे से होगा, congress पार्टी के खेमे से होगा, या फिर अब की बार uddhav thackeray को फिर से cm बना दिया जाएगा। पहले तो ये मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं जो sanjay raut की तरफ से देखे जा रहे हैं, और ये डेमोक्रेसी है, उनका इस तरीके से सोचना, उनका इस तरीके से कहना कहीं ना कहीं जायज़ है। लेकिन जो ये दावा ठोक रहे हैं कि mva का ही मुख्यमंत्री होगा, जो ये दावा ठोक रहे हैं कि devendra fadnavis के बराबर के कद का नेता इस तरीके की अगर बयानबाजी कर रहा है, ये बहुत ही ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है। तो फिर uddhav thackeray ने जो bjp के साथ में जो धोखेबाजी की थी, जो bjp के साथ में मिलकर के चुनाव लड़ा और फिर पब्लिक मैंडेट का सीधे तौर पर उन्होंने मजाक उड़ाया, क्या इसके लिए ठाकरे जिम्मेदार नहीं है? लेकिन इस पर sanjay raut को सांप सूंघ जाता है, वो कुछ पर बोल, कुछ भी बोलते हुए नहीं दिखाई देंगे। बहरहाल इस पूरे के पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरी बड़ी खबर के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ी खबर लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।